अब आप कैसे हैं चलिए आज हम लोग बात करने जा रहे हैं दुनिया का सबसे पावरफूल टूल्स के बारे में वर्टप्रेस वर्टप्रेस से आज हम लोग इसको इंस्टॉल करके हम लोग अपना एक खुद का वेपसट बनाएंगे अब वेपसट अब वेपसट बनाने में हम लोगों को दो चीज खरीदना पड़ता है एक तो हो गिया होस्टिंग और एक हो गिया डोमेंड नेम होस्टिंग उसे कहते हैं जहां पर यह आप अपना वेपसाइट का डेटा कोई इस्पेस में रखते हैं तो उसको किराय में खरीदना पड़ता है और एक डोमेंड ने मुझे होता है जो एक यूनिक नेम होता है जो यूनिक नेम आप वर्लड वाइस कहीं से भी उसको एक्स करेंगे एक्चुलि फ्री में बहुत सार वे साइट में एवेलेबल एकन फ्री का चीज फ्री का हुएता है तो हम लोग आज अपने computer को host बनाएंगे, मतलब अपने computer को local host server मना लेंगे और उसमें एक टो software को install करेंगे, जिसका नाम है web server इसको हम लोग install करते हैं और अपने ही computer में हम लोग local host server मनाएंगे जिसके लिए hosting और domain name खरिदने के जरुवत नहीं है normally दो company जो बहुत important company है, hosting और domain name जो provide करती है एक तो go daddy का नाम आपने सुना होगा यह hosting और domain name provide करती है और दूसरा है host cater, यह दोनों ही company बहुत अच्छी, बहुत अच्छी service देती है इसमें लेकिन आपका पैसा खर्च होगा, आज हम लोग कुछ भी खर्च करना नहीं चाह रहे हैं, आज हम लोग free में अपने ही computer को host server बना लेंगे और domain name कोई भी हम लोग यहां से रख लेंगे, हम लोग domain name करने का जरूवत नहीं है तो चलिए हम लोग पहले इसको install कर लेते हैं, इसको आप install कर लीजिए, आपका system पहले देख लीजिए, आपका 32-bit और 64-bit का जिसका भी system है, आप यहां से install कर लीजिए, तो आपका system में server install हो जाएगा, हमने already install कर लिया है, इसलिए मैं install नहीं करता, और यहां से आप जाके, यहां से wordpress, wordpress actually है क्या है, यह open sales source web creation tools है, जिसको हम लोग CMS यू बोलते हैं, इसमें आप अगर चाहें, तो e-commerce, जिस तरह flipkart, railway का है, bus.com, यह सब जो है, इस टाइप टूप का जो website होता है, इसमें e-commerce का भी website in future में आप बना सकते हैं, यह facility wordpress.org में है, तो आप wordpress.org में जा करिजिए, हमने इसको दोनों को ही download कर लिया है, अब हम लोग चलते हैं, सीधा अपने server में, तो हम इसको minimize करते हैं, यहां पर देखिए, यह server है, इसको double click करने के बाद, आपका server on हो जाएगा, तो आपको कुछ इस तरह से दिखेगा, यहां पर इस system tray में, आपको server मिलेगा, ग्रीन कलर का आपको दिखता होगा, यह वाला server है, ठीक है ना, तो कभी कदर होता क्या है, कि यह server install नहीं हो पाता है, तो कोई file, dll file बगर है missing होता है, तो आप उसको note कर लिजिए, कौन सा dll file missing है, आप net में search कर जिए, फिर उस dll file को download करके, अपना problem को fix कर लिजिएगा, ज windows आता है, यहाँ पर आपका server फिलार running अवस्ता में है, ठीक है, इनकेस अगर कुछ problem होता है, तो यहाँ से आप server को restart कर दीजएगा, तो फिर से यह run हो जाएगा, अब server हमारा run हो गया, अब हमारे पास जो data है, wordpress, जो CMS tool, CMS है, content management system, इसको आप download करिएगा, तो gip file में आएग अब होज़ेगा, मतलब local host में, आपका computer file, local host है, तो हम इसको यहाँ से copy करके, हम local host में डालेंगे, तो हमारा host के आया है, फिलाल, हमारा host file है, हमारा computer, तो यहाँ पर जाकर click करते हैं, और यहाँ से, हम लोग www directory में जाते हैं, और यहाँ से, यहाँ पर जाने के बाद, हमारा copy हो रहा है, copy होने के बाद, इसको हम लोग rename कर लेंगे, अपने site के हिसाब से, तो चलिए, हम लोग यहाँ पर rename कर लेते हैं, कोई नाम रख देते हैं, तो यहाँ पर फिलाल मैं इसको rename करता हूँ, my house के नाम से मैं rename कर लिया, अब हमारा दूसरा काम है, कि हमको database बनाना है, तो फिर से हम लोग server में जाते हैं, और यहाँ से, फिर से हम लोग server में जाते हैं, और यहाँ से देखिए, उसी के उपर php my admin वाला एक option मिलेगा, यहाँ पर click करने के बाद, आपको यहाँ पर logging करके अंदर जाने पड़े, तो by default इसका user name होता है, जब आप सुरुवात में पहली बार खोलेंगे, तो root होता है और password कुछ नहीं होता है, तो हम यहाँ से go mail क्लिक करेंगे, तो हमारे सामने एक window खुलेगा, अब हमको यहाँ पर database user name, user बनाना है, तो यहीं पर उपर में add a new account में क्लिक करते हैं, और यहाँ पर कुछ format हो, इसको हमको भरना होगा, तो चलिए, देखिए, यहाँ पर हमने 3-4 field था, user text field में हम my house लिखे हैं, और उसके बाद local, यहाँ से हम लोग local select किये हैं, और यहाँ पर local host और उसके बाद पासपर्ट में 1-2-3-4-5-6 लिखे हैं, लिखने के बाद आप इसके नीचे आते हैं और यहाँ पर देखिए, database for user account में दोनों तरफ चेक कर देते हैं, इससे हम एक user के साथ database बना लिए, अब यहाँ global privilege में जाकर यहाँ पर चेक करते हैं, चेक all जिससे हमारे user को पूरा access मि जाता है इस local host में, ठीक है, अब यहाँ पर जाके एक दम नीचे के तरफ गो का एक official मिलता है, यहाँ पर हम लोग क्लिक करते हैं, तो अब हमारा database और user यहाँ पर फिलाल तयार हो गिया, चलिए अब दूसरा काम है हमारा, यहीं से जाकर server में जाते हैं, और फिर से हम लोग www directory में क्लिक करते हैं, अब जो my host, जो हम लोग वहाँ से wordpress का folder को यहाँ पर copy कियें थे, www डेरेक्टरी में हैं, इसको हम लोग खोलते हैं, और यहीं पर देखिए, आपको wv config slash dot php का एक file मिलता है, इसको आप right click करिए, right click करने का बाद open with notepad plus plus, यह एक छोटा से software है, जिसको आप अराम से download कर सकते हैं, इसमें programming language को edit करना बहुत आसान होता है, तो यहाँ पर हम लोग click करके इसको open करते हैं, अब अराम से यहाँ पर जो जो चीज हम लोग वहाँ पर रखे थे, इसको यहाँ पर भर लेना है, जैसे database का नाम और उसका username पासवर्ड, तो हमारा database का नाम था, my house, ठीक है, my house, और यहाँ पे username था, my house, और पासवर्ड क्या था, पासवर्ड था, 123456, ठीक है, 123456, पासवर्ड था, यह सब करने का बाद, हम उपर में इसको जा के save कर देते हैं, WordPress का जो यह है, इसको हमको install करने पड़ेगा, जिसके लिए हमको अपने ब्राउजर में जाने पड़ेगा, यहाँ पे localhost, localhost, localhost के बाद, जो आप folder का नाम रखे थे, जैसे हम लोग रखे थे, my house, my house को click करने के बाद, यहाँ पे आपके सामने यह WordPress का installation process start हो जाता, आप यहा यहाँ पे आने के बाद, आपको list go में click करना है, अब यहाँ से database, name, username, password, database यह सब आपको यहाँ पे बरना है, तो चलिए फटा फट बर लेते हैं, और last में run the installation में click करते हैं, तो यह हमारा installation होना जैसे start हो जाएगा, उसके बाद, आपको यहाँ पे अपने site का नाम लिखना लिखते हैं, और यहाँ पे आपको कोई password देना है, तो फिलाल हम छोटा सा कोई password लिखते है, 123456, confirm, use a weak password, कोई बात नहीं, आप strong password दीजागा, और यहाँ पे email हम लिख देते हैं, तो अपरेशित zone के ही नाम से, at gmail.com, यहाँ लिख देते हैं, और search engine, यह search engine करने के बाद इ valid user name, तो यहाँ पे user name लो छोड़ दिया है, यहाँ पर ही wordpress को login करने के लिए user name चाहिए, तो यहाँ पे लिख देते हैं, अपर रिचीत कर देते हैं, ठीक है, और confirm password, confirm, एक फासर ठीक है, और यहाँ से हम लोग, it is up to search engines to honor this, यहाँ पे click करते हैं, तो हमारा wordpress का अपर रिच आता है, अब हमको इसको admin panel में जाने के लिए, इसका मतलब हुआ, आमको back end में login करने के लिए, या तो address bar में लिखना पड़ेगा, या तो यहाँ से direct आप login कर सकते हैं, 123456, तो जैसे हम इसको login करते हैं, तो हमको ले जाता है back end में, यह हमारा back end हमारा खुल गया, अगर आप चाते हैं, कि यहाँ से भी login करना तो यहाँ पर देखे, localhost-myhouse बने जो folder का नाम wv.admin, इसको भी आप क्लिक करके ही direct login में जा सकते हैं, तो यह हमारा wordpress इंस्टॉल हो गया और इसका dashboard इस तरह से हमारे सामने आया, अगर, next box, dashboard तयार हो गया, अब इसमें से हम लोग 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 करने के बाद यहाँ से logout हो सकते हैं, ठीक है, लोग करने के बाद आप यहाँ से देखे, default है, default यही है, अब यहाँ से हम लोग यहाँ से visit करके, right click करके open tab में खोलते हैं, तो यह हमारा website फिलाल install हो गया है, अब यहीं से हम चाहें तो अपना blogging और posting करना start कर सकते हैं, तो चलिए हम लोग इसमें कुछ post create कर लेते हैं, दो यहाँ पर एक title है, तो हम लोग यहाँ पर कुछ लिख देते हैं, आप कुछ भी title लिखे, मैं dummy post, fun लिखता हूँ, और एक dummy content जो हम यहाँ पर लेक्स्टॉप में रखे हैं, इसको हम copy करके, और यहीं से हम paste कर देते हैं, आप अपना हिसाब से अपना post किजिएगा, तो फिल set feature image में click करते हैं, और यहाँ से एक picture को हम ले आते हैं, तो इसी तरह हम चार, इसी तरह मैं चार post को यहाँ पर डाल देता हूँ, ताकि हमारा website का looks थोड़ा अच्छा दिखे, तो अभी तक हमने चार post डाल दिया है, चार post डालने के बाद यहाँ से हम लोग update करते हैं, अपडेट करने के बाद, अब हम लोग जाके देखते हैं, कि हमारा looks कैसा होगा, यहाँ पर जाके हम लोग refresh करते हैं, रिफ्रेस करने के बाद यह देखिए, हमारा यह पहला, दुस दूसरा, तीसरा, सबके साथ, यहाँ पोश्ट यहाँ पर तो आ गया, अब इसको हम लोग थोड़ा से looks चेंज करेंगे, तो इसके लिए हमको करना क्या होगा, यहाँ पर चलते हैं, और यहाँ से देखिए, appearance में आने के बाद, theme में आने के बाद, यहाँ पर आपको पसंद है, तो यह theme ले लिजे, मैं एक दूसरा theme लेना चाहता हूँ, यहाँ पर add में यह करता हूँ, यहाँ पर मैं virtue, virtue theme, virtue theme को सर्च करता हूँ, और यहाँ से मैं इसको install करता हूँ, installing start हो गया है, install होने के बाद, आपको यहाँ पर activate करना है, activate करने के बाद, यह virtue theme आपका, जो theme था फिलाल यह ऐसा, इसको मैं रिफ्रेस करकर देखते हैं, तो देखिए, यहाँ पर virtue theme आगिया, अब यहाँ पर जाके, हमको यहाँ पर sliding change करना होगा, और यह दिखिए, post का कुछ इस तरह से आगिया, अब यहाँ पर और बहुत सारा काम है, तो चलिए हमको पारी-पारी से इसको करते हैं, देखिए, इसका खासियत कितना अच्छा है, यह बिल्कुल responsive website है, अब यहाँ पर आप इसको जितना भी छोटा करते जाएं, आपको mobile के figure में यह आपको देखेगा, यह देख नीचे में देखिए, एक plugin का option है और यहाँ पर add new में क्लिक करते हैं, और यहीं पर इसी से related एक नय plugin install करेंगे, इसके लिए आपको net से connect होना बहुत जरूरी है, ठीका, तो अब net से connect रहेगा, तो यहाँ पर ही virtue का ही plugin install करेंगे, तो जैसे हम लोग इंटर करते हैं, तो यहा हमारे सामने install होगा, तो यहाँ से हम लोग देख लेते हैं, वो वर्चू का plugin कौन सा है, तो यहाँ पर हमको वर्चू का ही एक plugin मिल जाता है, यह plugin का इस्तमाल होता है, कि हमारे website में, हमारे theme के साथ एक functionality create करता है, एक तरह का software है, तो हमको इसको install करना पड़ागा, तो हम लो थोड़ा से वक्त लेता है, तब तक के लिए, अब यहाँ पर plugin हमारे install हो गया है, अब हम इसको activate कर देते हैं, activate करने के बाद, अब चलिए इसको हम लोग, slider को हम लोग चेंज करेंगा, और एक logo हम लोग यहाँ पर लगाएंगे, ठीक है, और कुछ pages को add करेंगे, तो चलिए हम लोग फिर से हम लोग backend में जाते हैं, backend में जाने के बाद, यहाँ पर देखिए, pages वाला column में जाके, यहाँ पर add new में click करते हैं, और यहाँ पर हम लोग लिख देते हैं, about, about us पर लिख करका, और यहाँ पर कुछ हम लोग paste कर देते हैं, तो हमारे पास, यह dummy content था, issue को हम आप लेकिन कीजिएगा, सोच समझ के, कि क्या लिखना है about us में अपने company के बारे में, ठीक है, और यहाँ पर जाके, हम लोग publish कर देते हैं, तो हमारे एक page publish हो गया, add करने के बाद, अब यहाँ से appearance में आके theme option में आते हैं, theme option में आने के बाद, यहाँ पर देखिए main settings है, औ और इसी के नीचे में सबका sidebar के हिसाब से किया हुआ है, तो फिलाल हमारा कोई sidebar नहीं है, यहाँ पर देखिए, आप जिस तरीका के sidebar भी लेना चाहते हैं, इतना footer, इतना, तो हम लोग तो अल्रड़ी एक theme यूज़ कर रहे हैं, तो अब हम यहाँ से नीचे आके, हम लो अपरेट करते हैं। यह हमारा लोगो आड लिया है। लाश्व में सेल चेंज में करते हैं उसी के बाद ओग अब नीचे में आते हैं। इसमें अब हम लोगो को दोलों के बाद यहाँ परण अब यहाँ time option में आना है। page, temporary لوگو को करने के बाद, अब यहाँ पे चलते हैं home slider में, जो हमारा slider है यहाँ पे हमको 3 image upload करना है तो यहाँ से जाते हैं, हम लोग home slider settings में है और यहाँ पे new slider, यहाँ पे हमको 3 करना है तो हम यहाँ पे 2 बार add करते हैं, ताकि हमारा तीन तो हो जाए अब यहां से new में जाके हमको upload करना है ठीक है तो चलिए फटा फट तीनों upload कर लेते हैं यहां पे हमने तीन image upload कर लिया है और last में जाके हमको यहां पे कुछ और भी option है में savings करने का यहां पे लेंथ वीद और हाइट यहां आम सेप चेंज में दो quanto आ में आप आब यहां से हम लेयन ओइंडा ने करने के बात हम अपने हों लेय ओट में क्या रखना चाहते हैं, तो यहां पर देखिए दो option है, disable और enable, तो पहले जो enable वाला जितना भी चीज़ है, हम इसको set में ले आते हैं, ठीक है, और अपने हिसाब से हम लोग enable वाला में ले जाएंगे, तो सबसे पहले हम icon वाला को ले जाते हैं, ठीक है, एक आ गिया, उसके बाद portfolio को ले जाते हैं, इसका नीचे, और इसके बाद latest block, तो click करकर इसका नीचे हम लोग रखते हैं, तो यह हम लोग 3 यहां पर कर देते हैं, और यहां पर home block title, तो home block title में कुछ लिखना है, तो हम लोग display portfolio type under title, अब यहां से जाके save change में click करते हैं, ठीक है, अब इसमें नीचे में आने के बाद, इसके नीचे में home block title, title में कुछ लिखना है, तो लिख दीजिए, तो फिलाल हम यहां पर portfolio यहां पर, पूटफोलिय में कुछ लिखना है, और कुछ करना है, अब यहां पर कुछ आइकोन जोड़ना है, तो यहां पर चलिए हम लोग त 1, 1, 2, 3, तो 4 इकोन अपना पसंद से आप यहां से डाल सकते हैं, अब साफ करने के बाद, साफ करने के बाद, यहां फिर आपने हिसाफ करने के बाद यहां पि यहां आपने अपनेचापि ते samatra album वगर अपर व्हिलेट कर लिया है, और vandaag यह यहां लिख आपके वाद हम में तो देखते हैं कि हमारा किस तरह से देखी ऊपर में logo है बहुत खराब लग रहा है यह logo आप अठा सकते हैं और यहां से गर अफ करते हैं तो भी अच्छा यह slider हमारा slide हो रहा है ठीक है और यहां पर आपका search icon इसको पर आप click करिएगा तो आपको search वाला option मिले जाते हैं यहां से आप search कर सकते हैं ठीक है तो इस तरह से हम अपना web page का look दे सकते हैं अब नीचे में कुछ हमको footer बगारा add करना है तो चलिए इसको add कर लेते हैं तो अब यहां पर हम लोग फिर से back end में जाते हैं और यहां से हम लोग footer को add करेंगे और इसके बाद portfolio को चलिए पहले portfolio को add कर लेते हैं यहां पर जाइए नीचे में और यहां portfolio का icon मिलता है इसी के नीचे में add new में आप click किजिए add new में click करने के बाद आपके सामने यह खुल जाता है यहां पर portfolio add किजिए कि यहां पर प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट वन add करते हैं और यहां पर कुछ dummy content है वह रख देते हैं तो महारे पास dummy content यहां पड़ा हुआ है इसको फिर से copy करते हैं और यहां से portfolio में paste कर देते हैं ठीक है और नीचे में जाके यहां से हम लोगे फीचर photo add करेंगे तो चलिए यहां से हम लोग फोटो को अपलोड कर लेते हैं चलिए photo upload कर लिया इसी तरह यहां पर save कर देते हैं और अप्डेट कर देते हैं अप्डेट कर देते हैं उसी तरह हम लोग और दो portfolio में add करेंगे तो चलिए फटाफट कर लेते हैं तो इस तरह से तो इस तरह से हमने तीन project को add कर दिया और इसमें picture भी update कर दिया है अब इसको हम लोग update करते हैं अप्डेट करने के बाद अब यहीं पर हमने को footer में जाना है तो यहीं पर नीचे में देखिए widget का option आपको मिलेगा तो यहां पर widget का option side में settings, plugin, appearance में widget का option यह widget का option मिलता है और यहां पर जाके हमारा footer one, two, three, four है तो पहला में हम contact वाला पहला में रखते हैं ठीक है अब यहां पर हमको contact का पूरा detail भरना है दूसरा में रखना है latest post चलिए recent post हम लोग रख देते हैं recent post दूसरा में रखते हैं तो दूसरा वाला icon यहां है recent post रख देते हैं इसी तरह और उसके बाद image greet रखते हैं और last में social media रखते हैं तो चलिए फटा-फटा हम लोग इसको कर लेते हैं देखें यहां पर हमने अपना contact का पूरा detail भर दिया है यहां पर latest post का और यहां पर project का और last में यह कैसा लगता है सारा चीच करने के बाद हम save कर लेते हैं उसके बाद अब यहीं से हम लोग visit करके देखते हैं कि हमारा site अभी किस तरह से दिखता है तो चलिए यहां देखते हैं यह देखें यहां पर हमारा नाम है अपरिसेज जोन यह हमारा slider है इसके बाद icon है और यह वह थोड़ा बड़ा होगी actually तो यह हमारा project से related जो था तीन photo हम लोग दिये थे इसके बाद latest post है ठीक है जिस post के उपर आप click करिएगा वह post इस तरह से खुलेगा और नीचे में आपको reply करने का option मिलता है comment करने का option मिलता है और उसी तरह हम अगर पीछे जाते हैं और नीचे के तरफ जाते हैं तो यहां पर दी keep in touch मैंने contact us में हमारा पूरा detail है ठीक है उसके बाद latest post जो किया गया था जितना वो है project view को हम लोग यहां से भी देख सकते हैं और यहां पर social media का icon इसको पर हमना click करते हूँ जैसे करते हैं तो हम अपने site पर चले जाते हैं तो यह बहुत ही powerful wordpress का cms था tools था अगर यह videos आपके लिए important है तो आप step by step इसको follow किजिए practice किजिए देख लीजिए अब बाद में जब आपका पैसा आपके साथ सामने बने पैसा आ जागा तो आप इसको बाद में भी hosting और domain खरीद कर इसको internet में upload कर सकते हैं तो चलिए आज के वीडियो के लिए और आपने इतना समय दिया इसके लिए धन्यवाद महरवानी सब्भाकर टाटा भाई भाई सी यू टेक केर